नवस्कार दोस्तों आपके अपने यूटूब चेनल घत्री डेरी फारम पर आपका एक बार फिशे श्वागत है आज की वीडियो है फिर से जो है सत्गुरू डेरी फारम से आज की वीडियो है इन्होंने जो है आठ गाये जो है सेल की है बिलवाड राजिस्तान में और वहां के लिए गाये जा रही है तो आपको दिखाया जा रहा है किस किस तरह की गाये वहां पर जो है इन्होंने शेल की और किस रेंज में शेल के किस प्राइज रेंज में जो है इन्होंने विक्री की है और कैसी कितनी इनकी मिल्क कैपेश्टी है वो आपको दिखाया जाएगा तो वीडियो को आप अन तक जरूर देखे और यह सत्गुरु डेरी फारम से आज की वीडियो है नीचे प्रमजी सिं प्रक कर सकते है आपको जो है इनके फारम से अगर पशु खरीदना तो आप इनके फारम से भी जो है परचेज कर सकते है या आप गूम फिर करके किशान के घर से पशु खरीदना चाते तो भी आपको पशु जो है किशान के घर से आपको खरीदवा करके जो है दे देंगे इनका फारम ये विलेज 19FF तैसिल स्री करनपूर डिस्टिक स्री गंगानगर श्टेट राजिस्तान में इनका ये फारम है और जादतर जो है एच अफ गायों का इनके पास काम है और बाकि आगर आप देशी ब्रीड में भी लेना चाहते हैं राठी शायवाल थार पारकर गेर में किसी परकार कि आप गाय या दुदार्वा बैसे लेना चाहते हैं तो वो भी आपको दिलवा देंगे बाकि आज की जो वीडियो इसमें आपको एच अफ गाय देखने को मिलेगी आप देख सकते सभी किसे भी चला करके दिखाई जा रही है और एक से बढ़कर एक गाय इसमें आपको देखने को मिलेगी कोई फीरस्ट टाइमर सेगन टाइमर इस तरह गाय है और कुछ तर्एल टाइमर भी आपको इसमें देखने को मिलेगी कुछ इसमें ब्याइख हुई है और बिलवाटा जा रही है यह आठ गाय कीमत इनों ने इसकी जो है 50,000 झाल से 60,000की बीच में इन गायों को इन्होंने विक्री किया है और दूश अमता 20 लिटर से लेकर के 26 लिटर तक की इन्होंने बताई है बाक कि आप गायों की क्वालिटी देख सकते हैं काफी अच्छी हष्ट पुष्ट रिडवाली सभी जो गाय है काफी अच्छी जो है प्राइस रेंज में जाय जो कीमत पर इन्होंने विक्री की है और लेवटी वगर आप देख सकते हैं सरीर देख सकते हैं किसी परकार से कोई भी गाय आपको कमजोर विमार नजर नहीं आएगी सारे के सारे legal document, check अपास करवा करके डौक्टर से certify करवा करके ही यहां से पशू को लोड करके बेजा जाता है और all over India में supply करते कहीं से भी आप इंडिया में कहीं से भी आप लेना चाहते हैं पशु दो चार दस बीस पचास सो जितनी पशु आप एक टाइम पर खरीजना चाहते हैं वो आपको यह जो है खरीदवा करके इनके फार्म से आप खरीशकते हैं और ओल ओवर इंडिया के लिए ट्रांस्पोर्ट की शुविदान के पास चोवी सो गुंटे उपलब्द है अच्छी यह बिकरी के लुपलब जो है समय समय पर करवाते रहते हैं कि रेगुलर वीडियो जो है आपको इसी चैनल पर देखने को मिल जाएगी और अगर आप फेस्वुक पेज पर हमारी वीडियो देख रहे हैं तो पेज को आप लाइक करें फोलो करें अगर आप जाकर जाद और गुरूपों में भी शेर करें ताकि जो भी पशु खरीदना चाहता है पशु पालक जायज की मत पर खरीदना चाहता है वो इनसे संपर्क करें जाकर के दो टैम चार टैम अच्छी तरह मिलकिंग करें अगर गया बिने दूबारा चेक पास करवा करके आपको यहा प्रांसपोर्ट के शुदाइन के पास जो है ओल ओर इंडिया के लिए उपलब्द है चोवी सो गंटे काफी अच्छे चीन के पास आपको जो है हर ब्रीड में गाए देखने को मिलेगी और समय समय पर यह जो है लेकर के भी आ रहे है सारी की सारी आप वीडियो जिनकी आप दो लोगशे चर्ट बर ही जो है अब देरी के ओनर है उनका सथगरू डेरी फार्म के नाम से इनका का जो है डेरी फार्म रजिस्टर्ड है और हसन प्रीच सारग इनका भी नमबर निच्चे दिया गया है और आप उन्से संपर्क कर सकते हैं गुजरात में काफी इनकी गसे आप खरीदते हैं तो जाज परकर के जो है आपको टोप क्लास की जो टोप क्वाल्टी के जो गाए होती वो आपको विक्री किलोपलब्द करवाएंगे जायज कीमत पर करवाएंगे राठी शायवाल थार पार कर किसी परकार की किसी ब्रीड में अगर आप लेना चाहते ह तो आज की जो वीडियो है इसमें 50,000 से लेकर के 63,000 की इनकी कीमत है जो भी गायों की है तो कुछ गायों की है में है तो लिएटल के लिए थे जाए उन में काफी अछी जो है यहां की जो आप गाये देखेंगे और अलग किशी भी श्ट्रेट के आप देखेंगे जहां मिलती है च तो यहां की जो गाये उती क्रोस ब्रीड एच अश्व च जो ज्याद नहीं मनाती ए यहrü तैंपरेचर से बिख चाहिं को देख को कि नहीं देखे किस तरह की इनकी management है काफी अच्छी अच्छी गाई लेकर के आते रहते इसमयसे पर आप देख भी सकते हैं, और ये गाड़े का management आप देख सकते हैं, इस परकार से जो है आसानी से गाड़ी में गाई सभी की सभी लोड करती जाती है, अगर कोई गाए किसान के घर से लेकर के आते है तो इस तरह से उतार करके जो है सिद्धा इनके फारम पर फारम से जो है जो भी गाए लोड करनी हो तीस परकार से जो है मिट्टी बिगार अच्छी तरह डाल करके दानाचारा सब कुछ इसमें एड करके जो है यहां से रवाना करती जाती है तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें